अबिशेक प्रोड़क्स और आज के इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं एक बहुती स्पेशल प्रोड़क्स के बारे में जिसका नाम है कोल्ड लामिनेशन फिल्म इसके पहले वीडियो में हमने आपको बताया था कि कैसे वह आडी कार्ड में यूज होता है आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे ये कोल्ड लामिनेशन फिल्म जो 13 इंच का होता है और 50 मीटर का इसका लेंथ होता है कैसे आप इस छोटे से रोल का इस्तमाल करते हुए आप एक यूनिक लूग दे सकते हैं अपने फोटो अलबम को और कैसे आप इसे यूज कर सकते है अपने mobile sticker में भी तो ये जो cold lamination है ये एक एक तरहका sticker lamination होता है जो की एक cold lamination machine के थुरू printed paper के उपर एक प्लास्टिक का sticker lamination किया जाता है इसे एक definition हो गया cold lamination का और अगर आपको cold lamination की machine के बारे में और जहनकारी चाहिए cold lamination के बारे में और जहनकारी चाहिए तो नीचे description पे मैंने एक video का link दे दिया है जिसे आप cold lamination machine और cold lamination का process समझ सकते हैं और इस video में हम लोग बात करेंगे different type of cold lamination films तो पहला हमारा variety है हमारे पास total 6 varieties है और जो पहली variety है हमारी वो है flower, flower cold lamination इसे आप अगर ध्यान से देखेंगे मैं आपको zoom करके बताता हूँ अभी तो इसमें आप देखेंगे कि हर तरह, हर जगा flower और leaves का pattern बना हुआ है जो कि एक बहुत unique look देगा आपके photo album को या फिर अगर आप इसे mobile sticker का lamination कर रहे हैं तो उससे भी एक बहुत unique और different look आएगा जो customer को और कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ आपके पास मिलेगा तो इस तरह से आप जो pattern देख रहे हैं ये pattern जो होता है, cold lamination film के उपर होता है और आप ये जो print out है किसी भी printer से निकालेंगे जैसे digital printer में निकालेंगे और इस film के थुरू कर देंगे तो उसके उपर ये flower pattern आ जाएगा तो ये था हमारा एकदम latest और new flower pattern second हमारा pattern है, बहुत ही famous sparkle या फिर मैं कहूँ glitter cold lamination तो ये नाम से ही एकदम आपको clear आ रहा है बहुत ही shiny और बहुत ही glitterful इसका आपको effect दिख रहा है जैसे आपको तारे चमकते हैं वैसे ये एक आपको चमकने वाला feel देता है इससे बहुत ही rich look आता है आपके print out के ओपर तो अगर कोई photo album जो आप बना रहे हैं उसमें किसी ladies ने gold पहना है या कुछ दूसरे gift वो लोग receive कर रहे हैं तो गोल्ड भी जो है एकदम उठके आता है इसके अंदर थर्ड है हमारा canvas cold lamination जो की बहुत common है photo frames की industry में photo studios में और बहुत common हो चुका है आजकल mobile sticker में तो इसे भी मैं आपको zoom करके बता देता हूँ यह canvas की speciality यह है कि इसके अंदर जो lamination होता है paper होता है वो print होने के बाद हमें ऐसा लगता है कि जैसे कोई painting हो तो उसका एक यह theme हमारे पास चलता है print out भी उस हिसाब से आपको निकालना होता है और उसके उपर इस तरह से dot dot lining और checks का mesh का एक pattern बना रहता है फिल्म के उपर जो आपकी photo के उपर दिखता है तो यह बहुत ही interesting look देता है आपके print out को आपके design को अगला है हमारा 3D जो की बहुत common है और बहुत ही regularly हम यह भी supply करते हैं हमारी website के तरू इसका नाम है 3D cold elimination और इसमें इसकी खास्यत यह है कि एक holographic या फिर एक 3D look देता है आपके print out को और काफी अलग अलग तरीके से यह light को reflection करता है इसको मैं आपको zoom करके बताता हूं तो इस तरह से अलग-अलग angle पे वह अलग-अलग design और अलग-अलग look देता है अलग-अलग तरीके से light को reflection करता है तो काफी interesting और काफी मज़ेदार लुक देता है आपके designs को इसे हम कहते हैं 3D cold lamination तो जिस तरह का आपका print out है जिस तरह का आपका design है उसके हिसाब से आप हमसे cold lamination का film लेंगे तो उसका और जो result है उठके आएगा अगली अगला design है हमारा बहुत ही common बहुत ही popular matte cold lamination matte का मतलब होता है rough matte कई बार इसे हमारे customers satin lamination के नाम से भी जानते हैं तो यह जो है rough finish देता है एक dull finish देता है इसे जो रौशनी है वो reflect नहीं होती वो एक dull finish के जैसे आता है एक rich dull look देता है तो अभी मैं आपको यह zoom करके बता रहा हूं तो इसके अंदर इस तरह से आपको dull finish का एक आउटकम आता है और इस तरह से चोटे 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 रैंडम दानी बनी रहते हैं पूरे पेपर के उपर जिसे लाइट जो है reflection नहीं आती उसके उपर किसी तरह का वो नहीं रहता तो अगर आप इससे photo frame भी बनाएंगे इस lamination से तो वो tube light की या कोई दूसरी light है वो इसके उपर ऐसे दिखेगे नहीं जोर से जो reflection रहेगा smooth reflection रहेगा उसका इस उस case में हम लोग यूज करेंगे जहां reflection आपको कम चीए light से वहां आप यूज करेंगे matte lamination last but not the least यह हमारा latest और newest cold lamination film khadi cold lamination खादी जैसे हो गया fabric cloth को कहते हैं khadi और यह उसी के उपर inspired एक lamination film है plastic के उपर जो film होती है sticker lamination यह उसी को पर inspired है और यह इस तरह से feel देता है जैसे कोई कपडे का feel हो उस तरह से यह एक छोटा सा pattern अंदर रहता है तो जिस तरह से खादी लंबे-लंबे धागे होते हैं khadi कपडे के अंदर उसी तरह इस lamination में भी ऐसे लंबे-लंबे-लंबे-लंबे धागे जैसे बने रहते हैं तो इसलिए इसका नाम है khadi cold lamination तो आपको समझ में आ गया होगा हमारे six varieties of special cold lamination films के बारे में और अगर आपको इन सारी films में से कुछ item interesting लगे हैं और आप चाहते हैं आप उसे resell करना चाहते हैं या use करना चाहते हैं अपने products के उपर तो login कीजिए हमारी website www.abhishekide.com पे और इनके बारे में आपको अगर कोई technical doubts हो तो आप हमारी YouTube comment section को पूरा इस्तमाल कीजिए उसमें हमें पूरे suggestions दीजिए ideas दीजिए कोई technical doubt हो तो वो पुचिए जिता जल्दी हो सका हम उसे आपको reply भी करेंगे अगर आप mobile sticker का business करते हैं तो उसके लिए भी हमारे पास हम आपको यह cold lamination film supply कर सकते हैं यह हमारे पास अगर आप mobile sticker का retail काम करते हैं तो उसके लिए हमारे पास यह roll form के अलावा A4 size के cut piece में भी यह films अवेलेबल हैं और अगर आप एक photo studio photo frame का business अरन करते हैं तो आपके लिए हमारे पास यह roll form में भी अवेलेबल है जो कि एक bulk wholesale rate में आपको यह मिल जाएगा और अगर आप यह हमसे physically हमारे store से खरीदना चाहते हैं तो आप हमारी address जो है आपको हमारी description में मिल जाएगा अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को join नहीं किया है तो description में मैंने नीचे link दे दिया है क्रिपया उसमें जरूर जान किजिए और ऐसे और updates आपको आते जाएंगे and thank you so much for watching the video till the end and thank you